जो लीडर्स की इन फाइटिंग की उसका बहुत नुकसान हमें हुगा निकसला देना चाहता हूं हंकार में मत रहे हैं यह हंकार बहुत मड़ा होता है अब क्वाइट वही रहे है जो आपने कहा कि जो क्वाइट को प्यार करने वाले कॉंगर्स को सिंसेरटी के जो ओदों की लाल सा ना रखन वाले वो आप कॉंगर्स में वोड़े पंजाब कॉंगर्स के एक नई लिस्ट हाई है कैंडिडेट्स की जिसमें पंजाब कॉंगर्स प्रेजिडन्ट तो लड़ी रहे हैं तो मैं कभी भी अंबिशिज नहीं हुआ ओवर मीशिज तो मैं कभी हुआ ही नहीं तो मेरे को आपको पता है कि राजस्टन डेड़ साल में रहा और शबीतरी को मैं पच्चीस को वापस रहा था वहां की पार्लिमेट की इलेक्शन के बाद तो 27 को मेरे को कॉल आई कि आप अभी पार्टी के कहने के कहने से बार नहीं किया तो यह एक ओनर भी होता है कि पार्टी विश्वाश करे कि मेरा जी वर्कर है मेरा लीडर है कि इसको हम क्या चाहते हैं कहां चाहते हैं तो वो तो पार्टी का ओडर्मान ना पड़ता है आप senior नितां हैं कॉंग्रस की और कॉंग्रस भिब गंज को उता रहा है आपको उता रहा है चर्ण जी चलनी है राजा वरेंग है । इक message देना चाहती है पार्टी नहीं देखिए पार्लिमेंट जो है मेरे खाल के कॉंगर्स पार्टी बहुत ठीक और सोच सम्झगार डिसीजिन ले रही है तो अगर हम प्राणा चले जाएं तो सरदार स्वारं सिंग रहे हैं सरदार गुर्दाल सिंग तिल हो रहे हैं बलराम जाकर रहे हैं गैनी जैल सिंग रहे हैं राष्ट्रपदी बने बाद में गुर्दार स्वारं सिंग एक्स्टरनल फेर्ज मिनिस्टर बने डिफेंस मिनिस्टर बने गुर्दाल सिंग तो हमेशा पार्लिमेंट में वो चेरा जाना चाहिए कि जो हिंदोस्तान का फेस बने खास करके पंजाब जो है यह ही का पीछे हमने केंड़ेट सो दिये वह भी ठीकते पर हम अगर अकालिदल की बात करें कहां सरदार गुर्चन सिंग टौरा हर्चन सिंग लोंगोवाल ऐसे सुजी सिंग बरनाडा कितने बड़े-बड़े मौन सिंग तो इतने बड़े लीडरों ने एलेक्शन लड़ी तो वहां तो पार्लिमेंट में देश के नर्माता बैढ़ते हैं कि जन्होंने देश को बनाना है दौरा साब दौरा सत्रा में आपका बड़ा इंपॉर्टन रोल था अब तब भी जीत के आए मनिस्टर भी रहे 38 सीट आगी 22 में 18 पे आगी कॉंगरस ये लोगसभा एलेक्शन आपको एक चांस लगता है कॉंगरस का रिवाइवल के लिए पंजाब में देखिए उस ताइम हम बैठे वी आपसे बात कर रहे थे कि जब कैप्टन बरेंदर सिंग बने तो और 40,000 वोटों पर जीत कर आए तो यह इस बार जीतने वो जीते हैं उनके आदी वोट उनको मिला कि कॉंगरस में जो लीडर्स की इन फाइटिंग थी उसका बहुत नुक्सान हमें हुआ तो वो अब नहीं है जन्हों ने कॉंगरस को नुक्सान किया साथ बैठकर किया मेरे को आज भी जाद है कभी आपका इंट्रिवी हो राहुल गांदी के साथ मौका बने तो जब वो पाड़ा की एलेक्शन में आए कुर्दासपूर असेंबली में में को कहने लगे कैसा रहीगा मैंने का जो बहुत बुरा है शायर मैं भी हार जाँ तो बहुत कम वोटों से जो कहने लगे क्या हो गया मैंने का जो हमारे साथ धोखा कर रहे थे यो तो सभी बार चलेगा आप इनफाइटिंग क्या है वो इनफाइटिंग खत्म आप कॉंगर्स में वो ही रहे हैं जो आपने का कि जो कॉंगर्स को प्यार करने वाले कॉंगर्स को सिंसेरटी के जो ओदों की लालसा नारखन वाले वो और भगवनतमान के बैते हैं 13-0 होगा चाहें जितनी मजीब बेकन्स हैं बरसी साब आपने देखा होगा 97 में अकाली दल की 93 थी 93 इन से एक जारा थी तो आपने देखा कि 2002 में लोगों ने मांच का रख दिया वो कितने पर रहे थे आप कितने हैं दो रहे हैं तो मैं भगव पार बहुत माड़ा होता है जो एक हंकार है दूसरा इस टी मिनिस्टर के सर को चड़ गया है हंकार तो जिë बहुत बोड़ी बुरा होता है पंजाबी हंकारी को कभी ने मांते और नाएं वह इतने हंकार ही लोग को पसंदी करते हैं तो प्राजस्तान के बैग इन चार्ज ह पार कहती ही दी है अब तो वो भी कहने लगे हम से बदान चेंज नहीं करेंगे किसने कहा था कि चेंज करो तो ऐसा है मैं आपको बता दूँ राजस्तान से चाहे मैं एक सीट उनसे ज्यादा लेकर रहा हूं उनसे ज्यादा आएंगे पंजाब के जो गजंदर सिंग जी है इन अब तोनों का मैच होगा और करेंगे कि अगर मैं वहाँ चैलेंज देकर आया हूं उसका चैलेंज भी जहां अक्सप्ट करूँ